Umid h ki aap log apne ghar mein safe honge aur healthy honge. आशा करते हैं कि आगे भी सेफ रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इंटरेस्टिंग video के साथ। लेकिन दोस्तों video पे लास्ट तक जरूर बने रहे क्योंकि video में काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं video के साथ। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि whatsapp के बारे में सुन सुन के हम लोग थक गए हैं, पक गए हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग की बात यह है कि अब गवर्नमेंट ने भी चुप्पी तोड़ी है, जिसमें कि बताया जा रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक यानी कि MEITY ने whatsapp को फटकार लगाया है। हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मिनिस्ट्री का ये कहना है कि कंज्यूमर को उसके पर्सनल डेटा का राइट्स उसके पास होना चाहिए कि वो अपना डेटा आपके साथ शेयर करना चाहते हैं या नहीं। दोस्तों हालांकि ये सबसे बड़ा स्टेप है। मैं बता दूं दोस्तों कि एक तो लॉ ज़रूर बनना चाहिए। वैसे whatsapp को तो आप काफ़ी ज़्यादा दुख हो रहा होगा। फ़िलहाल के लिए तो whatsapp का हालात कुछ इस कदर ही होगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इंडिया में एक लॉ तो हंड्रेड परसेंट बननी चाहिए रिगार्डिंग पर्सनल डेटा से, क्योंकि इससे काफ़ी फ़ायदा होगा लोगों को और उनको अपना राइट्स रहेगा कि वो अपना डेटा किसी के साथ शेयर कर सकते हैं या नहीं। वैसे मैं बता दूं कि काफ़ी कंट्री में ऑलरेडी लॉ आ चुकी है जो कि कोई भी कंपनी बिना पूछे बिना समझे कोई भी लॉ नहीं ला सकते हैं और इससे फ़ायदा लोगों को ही मिलती है। वैसे मैं बता दूं कि इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है लोगों को और डार्क वेब पे हम सब जानते हैं कि कितना ज़्यादा डॉक्यूमेंट मिलता है और उससे हैकर्स प्रमोट होते हैं और वो हैक करते हैं, जिससे काफ़ी लोगों का नुकसान हुआ है आज की डेट में। वैसे मैं बता दूं कि whatsapp के इस स्टेप से लोग ने whatsapp को काफ़ी ज़्यादा क्विट किया है और हंगामा भी किया है और इससे कहीं ना कहीं फ़ायदा सिग्नल एप्लीकेशन को भी हुआ है। और मैं आपको दोस्तों बता दूं कि whatsapp शायद से अपना न्यू प्राइवेसी पॉलिसी नहीं लाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का भी आप प्रेशर whatsapp पे बना हुआ है और इससे सिग्नल काफ़ी ज़्यादा। जी हाँ दोस्तों, whatsapp को ओवर कॉन्फिडेंट फील करने के लिए तो ये बनता है। वैसे मैं बता दूं कि आने वाले दिनों में अब से डेटा सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट होने वाली है और कोई भी कंपनी अपना न्यू प्राइवेसी पॉलिसी लाने से पहले एक बार तो सोचेंगे ज़रूर। तो चलिए शुरुआत करते हैं अगली खबर से, बात करते हैं टेक्निकल guruji के बारे में। दोस्तों मैं बता दूं कि ये इंट्रोडक्शन के मोहताज बिल्कुल भी नहीं है और इनको कौन नहीं जानता है। दोस्तों मैं बता दूं कि guruji कुछ दिन से काफ़ी ज़्यादा ट्रोल हो रहे हैं, जो कि बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसका कोई रीज़न ही नहीं बनता है। हालांकि मैं बता दूं कि सैमसंग एस ट्वेंटी वन का एक्सक्लूसिव video लाने की वजह से हो रहा है। दोस्तों मैं बता दूं कि अगर कोई भी यूट्यूबर किसी भी कंपनी के साथ कोलैब करता है तो उसके साथ कुछ रूल्स होते हैं, उसे एम्बार्गो कहा जाता है।
दोस्तों मैं बता दूं कि अगर मान के चलिए कोई भी फ़ोन लॉन्च हो रहा है, लॉन्च इवेंट जब तक कंपनी ख़त्म नहीं करेगी तब तक आप फ़ोन को यूट्यूब पर नहीं डाल सकते हैं। हालांकि मैं बता दूं कि guruji हमेशा से एक्सक्लूसिव ही करते हैं, उनका बस यही मानना है कि टीजी फैमिली के लिए एक्सक्लूसिव तो बनता है। वैसे मैं दोस्तों बता दूं कि चलिए ये बात सही है, लेकिन मान के चलिए अगर कोई कोई भी यूट्यूबर अगर guruji को ट्रोल करता है तो बस ऐसे ही नहीं, बिल्कुल गलत है यार। आप जब तक आगे वाले बंदे को देख ना लो, जज ना कर लो, तब तक किसी को ट्रोल नहीं करो। और जहाँ तक मुझे पता है guruji दिल के अच्छे लोग हैं। वैसे दोस्तों मैं बता दूं कि कौन नहीं आज के डेट में एक्सक्लूसिव video डालना चाहता है, लेकिन रूल्स कुछ होते हैं। मान के चलिए अगर दस यूट्यूबर टेक यूट्यूबर है तो उनका टाइम होता है चार बजे video को अपलोड करना यूट्यूब पर, लेकिन guruji सुबह में ही अपलोड कर देते हैं। हालांकि उनका काफ़ी पहचान होता है कंपनी से, इसके वजह से कंपनी उनको शायद से मौका देती है कि आप video को एक्सक्लूसिव डाल सकते हैं पहले सबसे। हाँ, कहीं ना कहीं यूट्यूब में ये थोड़ा सा दुख की बात है कि कुछ यूट्यूबर, कुछ लोग इस चीज़ को गलत में ले लेते हैं। हालांकि गीकी रंजीत ने भी ट्वीट करके बताया था कि माइक्रोमैक्स इन एम वन का जो video आने वाला था वो चार बजे आने वाला था, लेकिन आ, शायद guruji ने सुबह में ही video को डाल दिया और उनका ये मानना है कि ये तो एम्बार्गो ब्रेक करना हुआ है। हालांकि बाद में guruji भी रिप्लाई किए और इस पे भी काफ़ी लोग गुस्सा हुए कि guruji को ऐसा नहीं बोलना चाहिए। हालांकि ये आ, सही ट्वीट किए हैं यार। आप एक बात बताओ, अगर आपका अच्छा पहचान हो कंपनी के साथ तो आप ज़रूर कंपनी से बात कीजिएगा और बोलिएगा कि आप मुझे एक्सक्लूसिव video करने का मौका दें। और ये कहीं ना कहीं कंपनी के अंडर में है भाई। एक बात बताओ आप लोग कि guruji तो अपने मन से नहीं डालते हैं, हालांकि कंपनी जब तक परमिशन नहीं देती है तब तक कोई भी एम्बार्गो को ब्रेक नहीं करता है और guruji भी ऐसा नहीं किए हैं। दोस्तों मैं बता दूं कि अगर guruji को बोला गया था कंपनी की तरफ से कि आप डाल सकते हो, तभी guruji ने भी डाला होगा। हालांकि अब कुछ लोग बोल रहे हैं कि guruji ने video को डिलीट कर दिया है क्योंकि वो एम्बार्गो ब्रेक किए हैं। दोस्तों एक बात बताओ, अगर ऐसा कोई बात होती तो video को कुछ मिनट बाद, कुछ सेकंड बाद भी हटाया जा सकता था, जबकि guruji का video काफ़ी देर तक था भाई। अब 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 ये समझने वाली बात है कि अगर एक्सक्लूसिव video नहीं ला सकते हैं तो इनसे पहले भी video लाए हैं ना कितना एक्सक्लूसिव, उनको कहाँ वो डिलीट किए हैं, ये video ही क्यों डिलीट किए हैं। हालांकि कुछ अंदर की बातें होंगी जो कि शायद शायद ही किसी को पता हो। आ, मैं वैसे बता दूं कि बिना समझे सोचे किसी पे इल्ज़ाम मत लगाओ यार, कुछ भी मत बोल दो। अब एक बात बताओ, guruji के ट्वीट पे वो काफ़ी लोग बता रहे हैं कि guruji का ट्वीट ऐसे गलत है, ऐसा नहीं ट्वीट करना चाहिए। तो एक बात बताओ यार, guruji अपने दम पे तो इतना मेहनत की है ना। हालांकि मैं जानता हूं कि सब यहाँ पे मेहनत ही करता है, लेकिन भाई ये भी तो देखो कि guruji का नंबर कितना है, कहीं ना कहीं तो फ़र्क करेगा ना, और guruji का पहचान भी है, तो ये कहीं ना कहीं मैटर करता है। हालांकि हाँ, यूट्यूब पे सबको एक ही वैल्यू मिलती है। वैसे मैं बता दूं कि गलत अफवाह ना फैलाए यार, क्योंकि guruji का इतना बड़ा एक लेवल बन चुका है, तो उटपटांग कुछ भी आप ना बकें।
जो समझ में आए वो ना बके, जब तक कि आप पूरा समझ ना ले चीज़ को तब तक ना बोले। उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे अच्छे तरह से। खैर तो चलिए शुरुआत करते हैं अगली अपडेट से, बात करते हैं PUBG से। दोस्तों हम सब जानते हैं कि PUBG के लिए कितना बेसब्री से वेट किया जा रहा है, लेकिन अब स्ट्रॉन्ग रूमर यही बता रही है, वैसे ये रूमर्स नहीं है, ये हकीकत है कि PUBG जल्द से जल्द आने वाला है। वैसे मैं बता दूं कि PUBG फेब और मार्च के अंदर ही लॉन्च होने के लिए रेडी है। वैसे मैं बता दूं कि MEITY से सब कुछ क्लियर हो चुका है, यानी कि मिनिस्ट्री से सब कुछ क्लियर हो चुका है। बस कुछ दिन के लिए और सब्र कर लीजिए क्योंकि फाइनली PUBG लॉन्च होने के लिए तैयार है। तो अगली अपडेट निकल के आती है फौजी से। दोस्तों मैं बता दूं कि फौजी एक अलग ही रिकॉर्ड बना रहा है। हालांकि मैं बता दूं कि फौजी का प्री रजिस्ट्रेशन चार मिलियन से भी ऊपर हो चुका है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा नंबर है। हालांकि मैं बता दूं दोस्तों कि ये 26 जनवरी को लॉन्च होने के लिए तैयार है। फिलहाल के लिए बस, उम्मीद है कि video पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो channel को subscribe जरूर से कर लीजिए कि आने वाले वक्त में video काफ़ी अच्छे अच्छे आने वाले हैं जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।